जा रही है, कहा जा रहा है कि वो बच्चा है, छोटा है, ये भी कहा जा रहा है कि वो दोबारा इस तरह के काम नहीं करेगा। ये जो पॉइंट्स होते हैं ये ये कितना काम करते हैं, ये कितना काम में आते हैं और कोर्ट में ये कितना टिक पाते हैं इस तरह की बातें?
देखिए, अमित देसाई ने दो तरह से अपनी बात यहाँ पे रखने की कोशिश करी थी। हमने तेरह और चौदह अक्टूबर को जो उनका पूरा आर्ग्यूमेंट सुना था, देखा था, उसमें उन्होंने पहला कानूनी पक्ष बताया था। उन्होंने साफ तौर पे कहा जितने भी लोग पकड़े गए हैं उनमें से सिर्फ aryan khan इकलौते ऐसे व्यक्ति हैं जिनके पास से ड्रग्स बरामद नहीं हुई है। तो पहला कानूनी पक्ष ये है। उनका ये कहना है कि जो बात हो रही है इंटरनेशनल ड्रग ट्रैफिकर के साथ उनके चैट्स की, ये पूरी तरह से बेमानी है, क्योंकि आज की जनरेशन अपने किन शब्दों में किस तरह से अपनी बात को कम्युनिकेट करती है, सोशल मीडिया पे एक्टिव रहती है, उसकी लैंग्वेज कुछ और होती है, अगर उसको इंटरप्रिटेट करना है तो बात अलग हो सकती है। आ, तो जाहिर तौर पर वो हर तरीके से कानूनी पहलू में उनको अलग करते रहे हैं। जो दूसरा एक और पक्ष रहा है वो भावनात्मक अपील का था, जो उन्होंने स्वतंत्रता के आंदोलन से जुड़ा। अमित देसाई ने साफ तौर पे कहा कि जब हमें आज़ादी मिली थी तब ये बात इंश्योर की जानी थी कि हर किसी नागरिक के अधिकार का ध्यान रखा जाएगा, जिसमें लिबर्टी का जी जो अधिकार है वो सबसे प्रमुखता पे आता है। पहला उन्होंने बात कही। दूसरा उन्होंने कहा कि उनकी उनका इस पूरे केस में कोई इन्वॉल्वमेंट नहीं है, वो एक सेलिब्रिटी के बेटे हैं और सिर्फ इसलिए कि एक सेलिब्रिटी के लिए का से जुड़ा होना, उनको कठोर सजा दी जाए, उनके साथ बर्ताव जो बहुत कठोर किया जाए, ये सही नहीं होगा। हर नागरिक को, हर आरोपी को एक ही तराजू में देखकर कानून को अपना काम करना चाहिए। और जहां तक बात है, उन्होंने कहा कि ऐसी बात नहीं है कि वो देश छोड़ के चले जाएंगे या फिर वो कानून को या जांच में सहयोग नहीं करेंगे, वो लगातार सहयोग करते रहेंगे, लेकिन ये इतने दिनों तक उनको जेल में रखना जबकि उनके पास किसी तरह का कोई कंजम्पशन नहीं मिला है, तो इस आधार पे तो वो लगातार अपनी उनकी बेल के लिए अपनी पैरवी करते रहे हैं।
हम्म, महिमा जी, एनसीबी कह रही कि हमारे पास सबूत है, एनसीबी कह रही कि प्रतिबंधित ड्रग्स का वो सेवन लंबे समय से कर रहे थे, अरबाज के पास से जो ड्रग्स मिला उसका भी सेवन।